Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि ईशान का हुआ मंदिर के पंडित जी से सामना तो वहीं पंडित जी ने ईशान के सामने किया बड़ा खुलासा। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी के चले जाने से ईशान काफ़ी ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है तो वहीं स्वाति कॉल करके ईशान को बताते हुए नजर आने वाली है कि सभी उसके घर आई है। जहां ईशान गुस्से में सभी को लेने के लिए रीवा के घर पहुंच जाएगा तो वहीं ईशान इतना ज़्यादा गुस्से में होगा कि वो सभी को ना बोलने देगा और ना ही उसकी कोई भी बात तक सुनेगा। जहां सभी गुस्से में रीवा के घर से बाहर निकल जाती है और बिना कुछ बताए ऑटो पकड़ के वहां से चली जाती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां ईशान सभी के इस बिहेवियर से और भी ज़्यादा परेशान हो जाता है, उसे समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर सभी चाहती क्या है और वो कैसे ये सब कुछ ठीक करे। तो वहीं ईशान अपने मन की शांति के लिए मंदिर चला जाता है, जहां ईशान के सर पर चोट देखकर और उसे इतना ज़्यादा दुखी परेशान देख के पंडित जी उसके पास आते हैं और उसकी परेशानी की वजह पूछते हैं। तो वहीं ईशान इमोशनल हो जाता है और उनको सारी बातें बताता है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां पंडित जी कहते हुए नजर आने वाले हैं कि तुम्हारी पत्नी तो कल तुम्हारी सलामती के लिए मंदिर में महामृत्युंजय का जप कर रही थी, अपनी पूरी श्रद्धा और लगन से भगवान के सामने तुम्हारे लिए विनती कर रही थी कि तुम जल्दी से जल्दी ठीक हो जाओ, लेकिन तुम्हारी पत्नी के साथ एक और लड़की यहाँ आई थी और वो भी पूजा कर रही थी, लेकिन कुछ देर बाद वो तुम्हारी पत्नी से काफ़ी ज़्यादा बहसबाजी भी कर रही थी और खरी खोटी बातें भी सुना रही थी और कह रही थी जो भी तुम्हारे साथ हुआ है उसकी जिम्मेदार तुम्हारी पत्नी है। तो वहीं पंडित जी के बड़े खुलासे को सुनकर ईशान बुरी तरह से शॉक्ड हो जाने वाला है कि मैंने बिना सभी की पूरी बात सुने उस पर गुस्सा किया और रीवा का साइड लिया। तो दोस्तों, और अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।